चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का world affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, क्योंकि इस वीडियो का पीडीएफ सिर्फ इसी टेलीग्राम चैनल पर मिलता है। सिक्स एम का वीडियो रेगुलर देखें, ज़्यादा बेनिफिट होगा। ये ऑफर अब लिमिटेड रह चुका है, आज और कल तक का लाइव अमन कोड यूज़ करके आपको 20% डिस्काउंट मिल रहा है। इस ऑफर को यूटिलाइज कर लेना। unacademy के कोर्स सब्सक्राइब करते समय यूज़ करिए लाइव अमन कोड और 20% डिस्काउंट लीजिए। चलिए, 28 जुलाई का ये डे वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। देखिए, एक इंटरनेशनल लेवल पर एफर्ट्स किए जाते हैं वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे में, और जो एक वर्ल्ड लेवल पे कैंपेन जो है स्टार्ट की गई थी, अलायंस के साथ स्टार्ट की गई थी, वर्ल्ड हेपेटाइटिस अलायंस, जिसकी स्थापना 2007 में की गई थी। और उसके बाद 2008 में पहली बार जो है फर्स्ट कम्युनिटी जिसने वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे को जो है सेलिब्रेट किया था। आज के समय में इसकी जो कैंपेनिंग है ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कराई जाती है कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस जो है जो है ये कम हो, हेपेटाइटिस फ्री वर्ल्ड रहे। चलिए, let's see the first question. Rajya Sabha ने हाल फिलहाल में कितने ऑपोजिशन एमपी जो है सस्पेंड किए हैं फॉर बैड बिहेवियर? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? 19 जो है ऑपोजिशन एमपी राज्यसभा में सस्पेंड किए गए हैं फॉर अ वीक। तो ये नाम है इनके इंक्लूडिंग, तो सभी के नाम आपको याद नहीं करें, लेकिन आपको स्पेसिफिकली ये पता होना चाहिए कितने हैं, 19। तो अभी हाल फिलहाल में minister of state of parliamentary affairs जो है इनके द्वारा ये मोशन लाया गया था रूल 256 के तहत कि इन्हें जो है सस्पेंड किया जाए, जो कि डिसरिगार्डेड बिहेवियर जिनका रहा जो है राज्यसभा में। तो डिस्कशन इस चीज़ पे था कि ये जो व्यक्ति थे, जितने भी मेंबर्स थे, ये सब जो है गवर्नमेंट के अगेंस्ट प्राइस हाइक के ऊपर, जीएसटी हाइक के ऊपर, असेंशियल आइटम्स के लेके जो है स्लोगन्स लगा रहे थे, वो भी मिसबिहेवियर तरीके से। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। बताइए, प्रधानमंत्री जी विजिट कर रहे हैं गुजरात और तमिलनाडु कब? तो पहला है आज और कल में, 28 और 29 जुलाई में। दो कारण हैं। देखिए, पहला तो इनका विजिट गुजरात में रहेगा और उसके बाद ये तमिलनाडु जा रहे हैं, ठीक है। और डेफिनेटली जो गुजरात में है फाउंडेशन स्टोन 1000 करोड़ तक के कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे सबर डेयरी है, ठीक है, सबरकांता डिस्ट्रिक्ट गुजरात में। उसके अलावा इनका विजिट जो है चेन्नई में होने वाला है। देखिए, आप सभी जानते हैं चेन्नई में फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड डिक्लेयर किया जा रहा है, तो उसका आज इनॉग्रेशन है, इस वजह से जो है उनका विजिट यहाँ पर रहने वाला है प्रधानमंत्री मोदी जी का, ठीक है। Let's see the next question. Defence ministry ने हाल फिलहाल में आर्म प्रोक्योरमेंट प्रपोजल जो है कितने करोड़ का इसे अप्रूव किया है? तो आंसर इस क्वेश्चन का two eight seven three two crore का जो प्रपोजल है, यानी कि 2800 करोड़ के आसपास का जो है military equipment and weapon proposal जो है डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा अप्रूव किया गया, जिसमें स्वाम ड्रोन्स, कैराबिन्स और बुलेट प्रूफ जैकेट्स जो हैं इंक्लूडेड हैं। अब ये किस वजह से इंक्लूडेड हैं? देखिए, आप सभी जानते हैं क्योंकि 2 साल से जो इंडिया और चाइना के बीच में ईस्टर्न लद्दाख में जो है डिस्प्यूट चल रहा है, उसी को लेके जो है पहले रिक्वेस्ट की गई थी, प्रपोजल दिया गया था, ठीक है, 28,000 करोड़ का। और अब आ, इसी के चलते जो है डीएसी के द्वारा जो है इसे अकॉर्ड किया गया, डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा इसे जो है अप्रूव किया गया है। सो डैट की जो टैकल करने का, चाइना को टैकल करने के लिए हमारे पास सब कुछ होना चाहिए। हाइब्रिड वारफेयर का समय है तो नई नई चीज़ें होना ज़रूरी है। Let's see the next question. Russia ने डिसाइड किया कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को क्विट कर देंगे कौन से वर्ष में? देखिए आंसर है 2024। इसका एक बहुत सिंपल सा कारण है कि इंटरनेशनल स्पेस जो है स्टेशन, इसको कॉर्पोरेटिव प्रोग्राम के थ्रू बनाया गया, जिसमें Europe, USA, Russia, Canada, Japan है। तो अब आप समझ सकते हैं कि अभी रशिया के अगेंस्ट है यूरोप पूरा, United State, Canada and all. तो डेफिनेटली रशिया ये तो सोच ही रहा होगा कि एक न्यू स्पेस स्टेशन होना चाहिए। तो अभी हाल फिलहाल में रशिया के नए हेड भी बनाए गए हैं, जो कंट्री स्पेस एजेंसी है उसके नए हेड बनाए गए बोरिसोव को। अब इनके द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया कि भैया ये प्रपोज कर रहे हैं रशिया ऑर्बिटल स्टेशन रोस के नाम से, जो कि जो है फ्यूचर में बनाया जाएगा और इसी वजह से 2024 को जो है 2024 ईयर में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है क्विट कर देंगे। कुछ लीगल जो है एग्रीमेंट्स है वो डेफिनेटली रशिया देखेगा तभी इसे क्विट कर पाएगा। फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड जो है चेन्नई में कब से स्टार्ट हो रहा है? तो डेफिनेटली आज से ही स्टार्ट हो रहा है, इसी वजह से इसका प्राइम मिनिस्टर भी इसे अनाउंस करने जाएंगे, इनॉग्रेट करने जाएंगे। तो तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा इसी को चलते जो है हॉलीडेज़ रखे गए स्कूल, कॉलेज और एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में कि किसी भी तरीके का ट्रैफिक जो है ना रहे। चार डिस्ट्रिक्ट में बेसिकली, चार डिस्ट्रिक्ट में, चार डिस्ट्रिक्ट कौन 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 से? पहला है कंचीपुरम, फिर चेन्नई, तिरुवल्लम और उसके अलावा दिस वन, ठीक है। तो डेफिनेटली अब चार डिस्ट्रिक्ट में स्पेशली अगर जो है ऑफ रखा गया तो इसके लिए एक बैकअप भी रखा गया, वो है सत्ताईस अगस्त का। सत्ताईस अगस्त का जो है इंस्टीट्यूट फंक्शन रहेंगे सत्ताईस अगस्त को। देखिए ये ग्रैंड सेरेमनी होने वाली है जवाहर नेहरू इंडोर स्टेडियम में, जिसमें prime minister Narendra Modi ji, chief minister M K Stalin और बाकी डिग्नेटरीज जो हैं होने वाले हैं। Let's see the next question. External affair minister Jaishankar ji हाल फिलहाल में एडमिनिस्ट्रेटर समंता पवार के साथ मिले हैं, कहाँ पे? तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का दिल्ली में। देखिए समंता पवार हैं कौन? तो यूएसएड जो है उसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं। डेफिनेटली फोकस इस चीज़ पे है कि ग्लोबल डेवलपमेंट जिसमें फूड और एनर्जी सिक्योरिटी पे डिस्कशन ज़रूरी है। इंडिया और यूएसए की पार्टनरशिप जो है फूड, एनर्जी और डेप्ट चैलेंज को लेके अभी चल रही है और इसी प्रोस्पेक्टस में जो है US agency of international development के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनका विजिट रहा और उन्होंने हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर से जो है डिस्कस किया है इसी पार्टनरशिप पर। Let's see the next question. कौन सी कंट्री ने एक्यूज किया है बीजिंग को कि भाई बीजिंग इंक्रीज कर रहा है साउथ चाइना सी में प्रोवोकेशन, जो अभी क्लेमेंट और भी कंट्रीज हैं साउथ चाइना सी की, तो यूएसए ने ऐसा कहा है कि ये जो चाइना है, चाइना के द्वारा जो है प्रोवोकेशन किया जा रहा है राइवल क्लेमेंट्स का टेरिटरी में, क्योंकि साउथ चाइना सी पे डिस्प्यूट रहता है कि किसका है साउथ चाइना सी, तो बहुत सारे देश हैं, तो ये चाइना के द्वारा हमेशा से ही किया जा रहा है। चाइना के द्वारा जो है अपनी जो एविएशन एक्टिविटीज़ हैं वो इंक्रीज़ की गई हैं उसके चलते बहुत सारे विवाद उठे हैं। ऑस्ट्रेलिया एयरक्राफ्ट का इशू जो मैंने पहले आपके सामने डिस्कस किया था, तो ये सब इश्यूज हैं इसी से संबंधित। कौन सी कंट्री जो है आईएमएफ से लोन मांग रही है, क्योंकि इनके फॉरेन रिजर्व कम हो रहे हैं, डेफिनेटली सभी के कम हो रहे हैं, बांग्लादेश भी उनमें से एक है। तो बांग्लादेश ने हाल फिलहाल में 4.5 बिलियन डॉलर का लोन जो है इससे आईएमएफ से मांगा है, ठीक है। और ये डेफिनेटली इस वजह से मांगा गया है क्योंकि इकोनॉमिक क्राइसिस आप देख ही रहे हैं साउथ एशियन कंट्रीज़ में, पाकिस्तान, श्रीलंका में, और अगर बांग्लादेश भी इस कंडीशन में आता है तो बांग्लादेश के लिए बहुत दिक्कत होने वाली है। तो आईएमएफ से पहले ही लोन लेके जो है बैलेंस करेंगे, ठीक है, बैलेंस ऑफ पेमेंट का सिस्टम ठीक करेंगे, बजटरी नीड्स को पूरा करेंगे, सो डैट की क्राइसिस बहुत ज़्यादा श्रीलंका जैसे क्राइसिस ना हो, है ना। बांग्लादेश ने कुछ अच्छे स्टेप भी उठाए हैं कि भाई यहाँ पे इंपोर्ट लग्जरी गुड्स का, फ्रूट्स का, नॉन सीजनल फ्रूट्स का जो है अभी इस समय बंद कर दिया गया, डिस्करेज करने के लिए कि भाई इंपोर्ट नहीं होगा तो जो है फॉरेन रिजर्व फॉल नहीं होंगे। फॉल कितने हुए हैं? बैंक का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है 39.67 बिलियन जो है गिरा है, और ये पहले 45.5 बिलियन डॉलर था, तो डेफिनेटली फॉल तो है। इंडिया ने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंडिया ने हाल फिलहाल में कितनी रामसर साइट ऐड करी है, जिससे इंडिया का 54 टोटल हो गया और पूरे एशिया में, साउथ एशिया में सबसे ज़्यादा तो 5 है। तो जिसके तहत हम कह सकते हैं कि साउथ एशियन कंट्री में, ठीक है, इंडिया का बहुत ज़्यादा जोग्राफिकल लोकेशन में रामसर साइट है। अगर ऑल ओवर द वर्ल्ड देखा जाए तो यूके के पास 175 है, मैक्सिको का 142 है, है ना। इवन बोलिविया जैसे कंट्रीज़ के बाद रामसर साइट बहुत ज़्यादा है। इंडिया में जो 5 साइट ऐड की गई हैं उसमें से 3 साइट तमिलनाडु में है, एक मध्य प्रदेश में, एक मिजोरम में। लोकेशन ये है, ठीक है। करिकिली बर्ड सेंचुरी, उसके बाद पलीकरनाई मार्श रिजर्व फॉरेस्ट और जो है पिचवरमम जो है, ये तीनों के तीनों तमिलनाडु में है। साख्य सागर मध्य प्रदेश में और पाला वेटलैंड मिजोरम में। ये इनके बारे में जो है नाम जो है आप याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। ऑस्ट्रेलिया का इन्फ्लेशन कितना हुआ है? देखिए इन्फ्लेशन यहाँ पे 6.1 है, हालांकि जो एज्यूम किया गया था, ठीक है, उससे कमी है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का जो ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक है उनके द्वारा ये कहा गया है कि जो C P I one point eight percent increase हुआ है, जो एनुअल इन्फ्लेशन जो है इतना पहुंच गया है। इनका टारगेट कितना होता है, जैसे हमारा टारगेट है पर्टिकुलर, सेम ऐसा ही इनका 2 से 3% का ही था कि भाई इन्फ्लेशन इतने होने चाहिए, और ये डेफिनेटली उससे 6.1 है तो ज़्यादा ही है। अब रिजर्व बैंक ऑफ ऑस्ट्रेलिया जो है उनके द्वारा वही सेम प्रोसेस की जाएगी जैसे आरबीआई करता है, बेस पॉइंट बढ़ा देना, ठीक है, और बहुत सारे प्रोसेस जो हैं किए जाते हैं। Let's see the quick points. कौन सी कंट्री ने successfully second space module launch किया अपने परमानेंट स्पेस स्टेशन का? चाइना ने।
हाल फिलहाल में कौन सा कंट्री जो है बिगेस्ट स्पेक्ट्रम ऑक्शन कर रहा है, जिसमें अदानी भी अब जुड़ रहा है, इंडिया डेफिनेटली। उसके अलावा आ, कौन से क्रिकेट बोर्ड ने जो है न्यू कैटेगरी लाई है ए प्लस इंडियन एम्पायर्स की, तो बीसीसीआई के द्वारा ही डेफिनेटली लाई है। कल एक सवाल पूछा गया था, जूलॉजी का कौन सा ऐसा ब्रांच है जो कि एम्फीबियंस की स्टडी संबंधी है, तो शंकर के द्वारा बिल्कुल सही आंसर दिया गया, ठीक है, हेप्टोलॉजी इसका आंसर। आज का सवाल देखिएगा, प्रॉपर्टी ऑफ कैटेनेशन इसमें से किसमें जो है होती है, आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, aman sir wifistudy, थोड़ा आपको पीडीएफ मिल सके। Don't miss this opportunity, ये लास्ट डे है। लाइव अमन कोड यूज़ करिए, 20% डिस्काउंट करिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अपने कोर्सेज को। देखो ये opportunity report and win option utilize करके ये अपॉर्चुनिटी, जैसे आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं ना, ये एक ऐसा तरीका होता है जैसे आपने कोड लगाया और आपको एक ही बार में सब कुछ अवेलेबल हो गया। आप एटलीस्ट कोई भी कोर्स आप लें, unacademy का कोई भी कोर्स लें, any course, use this live Aman code. आप एकदम से जब इधर लगाएंगे, एटलीस्ट लगा के देखिएगा, आपको पता चलेगा कि यार हाँ एकदम से फीस कम होगी, टेन की जगह ट्वेंटी परसेंट कम होगी। इवन आप कॉइन्स भी यूज़ कर सकते हैं फ्री, उससे और डिस्काउंट आ जाएंगे, सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा लाइव अमन कोड यूज़ करते ही। लेकिन आज ही यूज़ करिएगा क्योंकि ये कोड का जो प्राइस है, जो डिस्काउंट है, वो लिमिटेड रहने वाला है, क्योंकि कल से जो है टेन परसेंट ही हो जाएगा, कल या परसों से, तो इसे यूटिलाइज़ कर लीजिएगा। चलिए बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.